हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है MK sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो my dear student, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण कैसे करते हैं। और बच्चों आपको बता दें, ये जो टॉपिक है आपका पाँच नंबर में पूछा जाएगा और I think one of the most important question ये होता है कि हैबर विधि द्वारा अमोनिया का जो औद्योगिक निर्माण है वो कैसे होता है, और इसका सचित्र वर्णन पूछा जाता है बच्चों। और पाँच नंबर ये फिक्स हैं, अथवा में कुछ भी पूछ सकता है, लेकिन ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम फिर से बोल देते हैं, इसलिए वीडियो को बहुत ही केयरफुली एंड तक देख लेना बच्चों। और आज ये टॉपिक आपका पाँच नंबर वाला कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन बैंक में थोड़ा आपको डिफिकल्ट लगेगा, बट आज के इस वीडियो को देखने के बाद सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि कैसे हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण करते हैं। तो ये आपको चित्र दिख रहा होगा बच्चों, क्योंकि सचित्र वर्णन आता है। तो चलिए इसको अपन बाद में समझते हैं, लेकिन पहले हम देख लेते हैं कि हैबर विधि का सिद्धांत क्या कहता है। तो हैबर विधि का सिद्धांत क्या कहता है बच्चों, ध्यान से देखिएगा। हैबर विधि का जो सिद्धांत है वो ये है बच्चों, इसी प्रकार देखिए सेम आपको ऐसे ही लिखना है, कुछ भी बदलाव नहीं करना है, ठीक। हम आपको स्क्रीनशॉट करने का भी मौका देंगे, साथ में आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा देंगे। तो पहले इसको समझ लीजिए, समझने के बाद तो ये चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो आपको हैबर विधि का सिद्धांत में क्या लिखना है बच्चों, कि यदि शुद्ध नाइट्रोजन तथा हाइड्रोजन के एक अनुपात तीन अनुपात के मिश्रण को गर्म किया जाए तो अमोनिया बनती है। यानी हैबर विधि का सिद्धांत यह है, यदि शुद्ध नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को वन रेशियो थ्री यानी एक अनुपात तीन के अनुपात में ले लें और उनको मिलाकर के अपन गर्म कर देते हैं बच्चों, तो अमोनिया गैस बन जाती है। यानी क्या कह रहा है कि शुद्ध नाइट्रोजन है, यहां पर ध्यान से देखिएगा बच्चों, यहां पर हमने क्या किया, नाइट्रोजन ले लिया, ठीक, और उसके बाद क्या हाइड्रोजन है, और इनका रेशियो वन रेशियो थ्री, कहने का मतलब एक अनुपात क्या है, अमोनिया है, और तीन अनुपात में आपका क्या है बच्चों, तीन अनुपात में हाइड्रोजन गैस है। इसको अपन यहाँ पर रख लिए, ठीक है ना। अब उसके बाद क्या कह रहा है बच्चों, इसको कह रहा है कि इसके मिश्रण को अपन अगर हम गर्म करेंगे, ध्यान से समझिएगा, गर्म करेंगे तो बच्चों ये बन जाएगा क्या, आपका अमोनिया बन जाएगा। अब देखिए ये जो चिन्ह होता है ये क्या दर्शाता है, अभी इसको हम आपको बताते हैं। ये पहले आप बनाएंगे क्या, अमोनिया टू एन एच थ्री। क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पर नाइट्रोजन दो है तो दो नाइट्रोजन हो गया, और दो तिहाई छः हाइड्रोजन है तो बच्चों छः हाइड्रोजन, और साथ में यहाँ से रसगुल्लों आ गया ये लगभग तेईस हजार चार सौ ये कैलोरी एनर्जी निकलती। और यह ध्यान देना, ये चिन्ह क्या दर्शाता है? ये चिन्ह आपको दर्शाता है बच्चों कि ये जो रिएक्शन है वो आपकी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, यानी ये एक, एक तरफ से शुरू होकर दूसरी तरफ जब जाएगी तो यहाँ से फिर से यही हो। कहने का मतलब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को गर्म करेंगे अमोनिया बनेगी, और अमोनिया जब द्रवित होगी यानी अमोनिया का विघटन होगा तो फिर से नाइट्रोजन हाइड्रोजन बन जाएगा। बात समझ में आ गया कि इस चिन्ह का मतलब क्या है? ये उत्क्रमणीय चिन्ह को दर्शाता है, यानी अभिक्रिया दोनों तरफ से हो सकती है। तो समझ में आ गया क्या लिखना है सिद्धांत में कि शुद्ध नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के एक अनुपात तीन अनुपात के मिश्रण को अपन गर्म करते हैं बच्चों, अमोनिया गैस बनती है। ये अमोनिया बन गई। और आगे थोड़ा और लिखना है सिद्धांत में कि यह एक ऊष्मा क्षेपी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। ऊष्मा क्षेपी का मतलब क्या होता है बच्चों? ऊष्मा उत्पन्न होती है। देखिए यहाँ पर इतना कैलोरी ऊर्जा या ऊष्मा क्या है निकली है बाहर, और ऊष्मा शोषी होता तो ऊष्मा अवशोषित होती है उसमें। तो यह एक ऊष्माक्षेपी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। उत्क्रमणीय का मतलब दोनों तरफ से हो सकती है। और ला शातेलिए नियम के अनुसार, यानी ला शातेलिए जो नियम है ये आपको ग्यारह में आपने पढ़ा होगा कि ला शातेलिए नियम क्या कहता है कि कम ताप और अधिक दाब पर अमोनिया अधिक उत्पन्न होती है। यानी अगर अमोनिया ज़्यादा से ज़्यादा हमें बनाना है तो टेम्परेचर कम रखना होगा और प्रेशर हाई रखना होगा। ठीक, कम ताप और अधिक दाब की जरूरत होती है, यानी कम ताप और अधिक दाब पर अमोनिया अधिक उत्पन्न होती है। बात समझ में आई? चलिए थोड़ा इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए पहले सिद्धांत, और इसमें थोड़ा और लिखना है उसको हम आगे देखते हैं। ओके, चलिए थोड़ा आपको सिद्धांत में और क्या इंक्लूड करना है, क्योंकि पांच नंबर का क्वेश्चन है तो थोड़ा हमें बहुत ज़्यादा शॉर्ट नहीं करना है बच्चों, ठीक। लेकिन I think इससे ज़्यादा शॉर्ट नहीं हो सकता जो हमने लिखा है। बहुत ही सिंपल वर्ड्स का इस्तेमाल किया है, इसीलिए बोल रहे हैं कि वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। देखिए बच्चों, सिद्धांत में थोड़ा आपको और लिखना है कि अभिक्रिया के वेग को बढ़ाने के लिए, यानी अभिक्रिया के वेग बढ़ाने के लिए एक उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है, ठीक, तथा उत्प्रेरक की उपस्थिति में, यानी इसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में कम ताप तथा उच्च दाब की आवश्यकता होती है। बात करें ताप कितना होना चाहिए तो चार सौ पचास से पाँच सौ अंश सेल्सियस होना चाहिए बच्चों, और जो प्रेशर होना चाहिए यानी दाब होना चाहिए वो दो सौ वायुमंडल। ठीक, बात समझ में आ गई। चलिए और आगे आपको थोड़ा सा लिखना है कि इस अभिक्रिया में लोहे का चूर्ण तथा मॉलिब्डेनम की थोड़ी मात्रा प्रयोग की जाती है। अब देखिए ये जो अभिक्रिया होती है इसमें लोहे का चूर्ण क्यों मिलाते हैं, क्योंकि लोहे का चूर्ण उत्प्रेरक का काम करता है। अब उत्प्रेरक क्या होते हैं रसगुल्लों, उत्प्रेरक क्या होते हैं, ऐसे पदार्थ जो अभिक्रिया की दर को बढ़ा दें। तो ये क्या करते हैं, जो लोहे का चूर्ण मिलाया जाता है ये अभिक्रिया की दर, दर को और बढ़ा देता है, यानी अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देता है। तथा इसमें मॉलिब्डेनम भी होता है, और मॉलिब्डेनम क्या करता है, उत्प्रेरक वर्धक होता है, यानी ये उत्प्रेरक की दर को बढ़ा देता है। मतलब भाई साहब मॉलिब्डेनम, देखिए ये उत्प्रेरक क्या अभिक्रिया को बढ़ाएगा, ठीक, और मॉलिब्डेनम उत्प्रेरक को बढ़ाएगा, यानी मॉलिब्डेनम जब प्रेशर करेगा इस पर, उत्प्रेरक पर, यानी मॉलिब्डेनम क्या करेगा, धक्का मारेगा लोहे के चूर्ण को, तो भाई लोहे के चूर्ण को कहेगा तेजी से भागो, और ये भी क्या करेगा, फिर ये अभिक्रिया को लात मारेगा, यानी अब लोहे का चूर्ण अभिक्रिया की दर को बढ़ाएगा। बात समझ में आ गई। तो इस अभिक्रिया में लोहे का चूर्ण उत्प्रेरक का काम करता है तथा मॉलिब्डेनम उत्प्रेरक वर्धक, मतलब ये अभिक्रिया की दर को बढ़ाएगा और मॉलिब्डेनम इसी लोहे के चूर्ण यानी उत्प्रेरक की दर को बढ़ा देगा। तो इसको भी अपन इसमें इंक्लूड करते हैं, यानी मिला लेते हैं, तब जाकर के ये रिएक्शन होता है। चलिए अब आता है विधि, लेकिन विधि इतना लंबा लिखने से कोई मतलब नहीं है, अभी अभी मतलब नहीं है, एग्जाम में तो लिखना है। तो चलिए इसको हम आपको चित्र से समझा देते हैं और आप इसे अब चुटकियों में लिख पाएंगे। चलिए अब देखो बच्चों यहाँ विधि में क्या करना है। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं फिगर बहुत टफ, अरे काहे का टफ है रसगुल्लों, ये सेम ऐसे बनाना है, बीच में ऐसे टेढ़ी मेढ़ी लाइनिंग कर देना है, ये सेम फिगर ये है, ऐसे बनाना है, थोड़ा इसमें लाइन टेढ़ी करके ये पाइप जोड़ देना है। तो ये फिगर आप अच्छे से देख लीजिए और दो, एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये चित्र बन जाएगा। बहुत ज़्यादा चित्र नहीं है, दो तीन है केमिस्ट्री में और सभी पाँच नंबर में ही पूछे जाते हैं, इसलिए मेहनत तो करना पड़ेगा अगर आपको पाँच नंबर चाहिए। इसमें देखिए करते क्या बच्चों कि सर्वप्रथम क्या करते हैं कि नाइट्रोजन, ध्यान देखिए, सर्वप्रथम जो नाइट्रोजन होता है और हाइड्रोजन, यानी शुद्ध नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को एक अनुपात तीन, ध्यान से समझिएगा, एक अनुपात तीन के अनुपात में लेकर के क्या करते हैं बच्चों, इसमें, इसमें Fe plus यहाँ MO, देख रहे हैं ना, ये क्या है, ध्यान से देखिए, Fe plus MO, Fe यानी आयरन है, MO molybdenum है, और आयरन क्या है, उत्प्रेरक का काम करता है, ये उत्प्रेरक वर्धक का। तो क्या करते हैं बच्चों कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, शुद्ध नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के मिश्रण को एक अनुपात तीन के अनुपात में मिला करके बच्चों इसे सर्वप्रथम कंप्रेसर में डाला जाता है। तो यहाँ से ये इसमें आएगा, ठीक है ना, ये उत्प्रेरक कक्ष में आएगा। और उत्प्रेरक कक्ष में होता क्या है, इसमें Fe plus MO यानी आयरन और मॉलिब्डेनम का चूर्ण का पाउडर इसमें भरा होता है। तो इसी में क्या होता है बच्चों, इसमें फिर क्या करते हैं, इसको कितना हमने बताया था कि इसमें जब आएगा तो इसमें जो होता है 200 एटीएम यानी 200 वायुमंडल दाब और 450 से 500 अंश सेल्सियस ताप पर, 450 से 500 अंश सेल्सियस ताप पर क्या करते हैं बच्चों, इसको इसमें गर्म किया जाता है, ठीक, यानी मिश्रण को गर्म कर देते हैं। और इससे क्या होगा, तो इसमें अमोनिया बनेगी, इसमें ध्यान से देखिएगा अमोनिया बनेगी और इसमें बच्चों नाइट्रोजन और हाइड्रोजन भी रहेगा। ऐसा नहीं है, क्योंकि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि बच्चों इसमें जब गर्म करते हैं तो यहाँ पर जो अमोनिया बनती है वो अमोनिया केवल 10 से 15 प्रतिशत बनती है। यानी यहाँ पर जब आती है तो नाइट्रोजन भी इसमें होता है, हाइड्रोजन और साथ में अमोनिया भी मिक्स होती है। और जब ये क्या होता है बच्चों, इसमें द्रव, इसको बोलते हैं द्रवण कक्ष, इसमें संघनित्र होता है, यानी ये पानी पूरा ठंडा होता है, ये है ना, ठंडा पानी इसमें होता है बच्चों। और यहाँ पर जब इसमें से अमोनिया यहाँ से प्रवाहित होते हुए आती है तो ठंडे जल की मदद से ये द्रवित होकर यानी लिक्विड फॉर्म में आकर के यहाँ पर देखिए द्रव अमोनिया है, यहाँ पर ये द्रव अमोनिया स्टोर हो जाती है। और बाकी जो शेष गैस होती है बच्चों, बाकी ध्यान से समझिएगा कि इस अमोनिया को संघनित्र द्वारा क्या ठंडा कर लेते हैं, द्रवित कर लेते हैं, तथा शेष गैस पुनः ऐसे कंप्रेसर, इसको सॉरी इसको सर्कुलेशन पंप करते हैं, ठीक, सर्कुलेशन पंप। शेष जो गैस होती है यानी N two plus H two जो बची होती है बच्चों, वो फिर से इसी में प्रवाहित होकर के फिर से यहाँ से आएगी और फिर से ऐसे बनेगी बच्चों, और इसी प्रकार लगातार अमोनिया का निर्माण होता रहता है। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना, समझ में आया? चलिए हमने क्या बताया फिर से देख लीजिए, ठीक, क्योंकि भाई हमारा फर्ज होता है कि हम अपना बेहतर प्रदर्शन करें ताकि आप भी अच्छे से समझ सकें। तो बच्चों हमने क्या बताया, सर्वप्रथम शुद्ध नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को एक अनुपात तीन के अनुपात में लेकर के क्या करते हैं, इसे एक उत्प्रेरक यानी कंप्रेसर पंप की मदद से एक उत्प्रेरक कक्ष में प्रवाहित करते हैं। और यहाँ पर Fe plus M O होता है, यानी आयरन और मॉलिब्डेनम की उपस्थिति में इसे, इस मिश्रण को गर्म किया जाता है। गर्म करने के बाद ध्यान देना, और गर्म करने के लिए बच्चों कितना 200 वायुमंडल दाब होना चाहिए और 450 से 500 सेल्सियस ताप पर गर्म करते हैं। इससे क्या होता है कि अमोनिया का निर्माण होता है, लेकिन इस अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन भी मिक्स होते हैं। क्यों? क्योंकि इस विधि द्वारा जब यहाँ पर Fe plus M O की उपस्थिति में इसके मिश्रण को गर्म करते हैं बच्चों, तो केवल और केवल यहाँ पर ध्यान से देखिएगा 10 से 15 प्रतिशत अमोनिया बनती है, ठीक है ना। ये लिक्विड है इसमें नहीं, ये जो पाइप है इसमें 10 से मतलब 10 से 15 प्रतिशत अमोनिया बनती है। और इसी मिश्रण को बच्चों क्या है कि ये संघनित्र द्वारा, संघनित्र द्वारा हम अमोनिया को क्या है द्रव अमोनिया में परिवर, मतलब परिवर्तित कर लेते हैं लिक्विड फॉर्म में। और उसके बाद जो शेष गैस N2H2 होता है, फिर मतलब फिर से इसे क्या करते हैं, पुनः सर्कुलेशन पंप की मदद से इसे क्या करते हैं, फिर से ऐसे उत्प्रेरक कक्ष में प्रवाहित करते हैं और फिर से ये लगातार ऐसी प्रोसेस बार-बार चलती रहेगी और इस प्रकार अमोनिया का निर्माण होता रहेगा। चलिए अब देख लेते हैं कि हमें कैसे लिखना है। चलिए देखिए यहाँ पे विधि में कैसे लिखेंगे बच्चों। वैसे हमने बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं लिखा है, बहुत ही सिंपल लिखा है ताकि कमजोर से कमजोर छात्र भी इजली इस चीज को समझ सके। इसमें क्या करते हैं बच्चों, देखिए क्या लिखेंगे कि शुद्ध नाइट्रोजन तथा हाइड्रोजन को एक अनुपात तीन के अनुपात में मिलाकर Fe plus M O, आप लिखना चाहते हैं कि आयरन तथा मॉलिब्डेनम के मिश्रण के साथ 200 वायुमंडल दाब पर 500 अंश सेल्सियस ताप पर गर्म करते हैं, 200 वायुमंडल दाब पर, तथा यहाँ पे आप तथा लिख सकते हैं, तथा 500 अंश सेल्सियस ताप पर गर्म करते हैं। वही तो हमने बताया था ना, चार साढ़े चार सौ से पाँच सौ। जब गर्म करते हैं बच्चों तो इसमें 10 से 15 प्रतिशत अमोनिया बनती है, जिसे संघनित्र में प्रवाहित करके द्रवित कर लेते हैं और तथा शेष गैस को पुनः उत्प्रेरक कक्ष में प्रवाहित करते हैं। फिर लिखना चाहते थे आप, एक लाइन लिख सकते थे कि इस प्रकार लगातार अमोनिया का उत्पादन होता रहता है, यानी इस प्रकार लगातार अमोनिया बनती रहती है। है ना आसान? I think इससे ज़्यादा आसान कुछ भी नहीं हो सकता है। चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए। उसके बाद हम देख लेते हैं रासायनिक गुण। वैसे बच्चों इसमें भौतिक गुण को हमने नहीं लिखा है क्योंकि भौतिक गुण एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, लेकिन लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं कि ये जल में विलेय है, ठीक, इसकी गंध बहुत ही तीक्ष्ण होती है, तो ऐसे आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसकी तीक्ष्ण मतलब गंध जो है बहुत ही तीक्ष्ण होती है और उसे सूंघने पर आंखों में आंसू आ जाते हैं, मतलब ऐसा इसके क्या है भौतिक गुण है, ठीक, आप ध्यान से समझ जाइए, ठीक है ना। अब उसके बाद रासायनिक गुण देते हैं। देखिए जो एग्जाम में आए उसी को केवल आप देखिए, उसी पर फोकस करिए। रासायनिक गुण क्या है बच्चों, और वही वही रासायनिक गुण हमने लिखा है जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए पहला है कि इसकी जो प्रकृति होती है बच्चों वो क्या है, क्षारीय। कहने का मतलब एक प्रकार ये अमोनिया क्या है, एक प्रकार का क्षार है, ठीक, ये एक क्षार की तरह कार्य करती है। देखो हमने इसके पहले अगर हम बात करें इसी चैप्टर से जब हम शॉर्ट वाले क्वेश्चन को बताए थे कि अमोनिया की प्रकृति क्षारीय है क्यों, कारण दीजिए, तो हमने बताया था कि क्यों क्षारीय है। क्षारीय क्यों है, क्योंकि क्या करता है, अम्ल से क्रिया करके ये लवण बनाती है। तो कैसे लिखेंगे रासायनिक गुण में, पहला है कि इसकी प्रकृति क्षारीय होती है जिसके कारण यह अम्ल से क्रिया करके लवण बनाती है। यहाँ पर अमोनिया लिया और उसके बाद आपने HCl hydrochloric acid, जब इसकी क्रिया कराएंगे एन, यहाँ से एक एच हो जाएगा तो NH4 हो गया Cl, और इसको अपन क्या बोलते हैं बच्चों, ये अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम NH3 है तो NH4 हो जाता है तो अमोनियम बोल देते हैं इसको, अमोनियम क्लोराइड, या इसी को नौसादर भी कहा जाता है, अमोनियम क्लोराइड। बात समझ में आई, अमोनियम क्लोराइड बनता है, ठीक है ना। चलिए दूसरा गुण देख लेते हैं। दूसरा गुण क्या है बच्चों, यह देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसमें कि यह सिल्वर क्लोराइड से, देखिए पूछा जाता है कि अमोनिया के हैबर विधि का सचित्र वर्णन करना है, यानी अमोनिया के निर्माण की, और इसकी सिल्वर क्लोराइड से और इस लाल तप्त CuO से क्रिया का समीकरण लिखिए। तो ध्यान से समझिएगा कि जब बच्चों इसे क्या करते हैं, सिल्वर क्लोराइड से क्रिया कराते हैं तो संकर लवण बनता है, यानी जे AgCl है सिल्वर क्लोराइड, और अमोनिया की क्रिया कराएंगे बच्चों संकर, इसी को संकुल यौगिक भी कहा जाता है या उपसहसंयोजक यौगिक भी कहा जाता है। नाम क्या है, सिल्वर डाई एमिनो क्लोराइड, ठीक है ना। Ag है सिल्वर, दो है डाई और NH3 है, तो इसको अगर नाम के तरह से देखेंगे वैसे तो अमोनिया है, लेकिन ये क्या है, इसको एमिनो पढ़ते हैं जब इसका नामकरण IUPAC नामकरण करते हैं तो सिल्वर डाई एमिनो क्या क्लोराइड, ये बनता है, ठीक है ना। आप नाम लिख लीजिएगा कि सिल्वर डाई एमिनो क्लोराइड, ठीक। चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए दोनों रासायनिक गुण, उसके बाद हम आगे देखते हैं। अगला रासायनिक गुण है बच्चों की लाल तप्त CuO, यानी अगर बात करें क्यूप्रिक ऑक्साइड से जब क्रिया कराते हैं तो ये कॉपर में अपचयित होता है, यानी ये क्या है, कॉपर में अपचयित हो जाता है। कब? जब अमोनिया से क्रिया कराएंगे। तो यहाँ से CuO की क्रिया अमोनिया से कराते हैं बच्चों तो Cu यानी कॉपर, ये क्या हो, कॉपर का अवक्षेप बन जाएगा, यानी कॉपर बाहर निकल जाएगा और साथ ही नाइट्रोजन गैस मुक्त होती है। समझ में आ गया। चलिए अब इसके बाद यहाँ पर आता है उपयोग, क्योंकि अब की बार उपयोग भी पूछा था, दो दो उपयोग पूछा था। तो उपयोग क्या होता है, कृत्रिम रेशम बनाने में, दूसरा बर्फ बनाने में, तीसरा प्रशीतक के रूप में, यानी कोल्ड स्टोरेज वगैरह में जो ठंडक पैदा की जाती है, ठीक है ना। समझ में आया कि जो प्रशीतक है, लिख सकते हैं कि कोल्ड स्टोरेज में प्रशीतक के रूप में, यानी ठंडक उत्पन्न करने में। तो ये रहा बच्चों हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण। चलिए अब इसकी जो पीडीएफ है वो आपको telegram group से मिल जाएगी शाम तक, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से ज्वाइन हो जाइए। और हाँ बच्चों, इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, सो प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि आज से हम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पाँच नंबर वाले सारे क्वेश्चन का इसी तरह पोस्टमार्टम करते रहें। तो मिलते हैं किसी और मज़ेदार वीडियो के साथ। Love you, bye bye, take care. और हाँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम की, ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर पीडीएफ आपको मिल जाएगी।